अगर आपने भी किसी बैंक में खाता खुलवा रखा है तो यह जानकारी आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने जा रही है। आपको बता दें कि हाल ही में RBI का बड़ा एक्शन लिया गया है, जिसके अंतर्गत पाँच बड़े बैंकों पर भारी जुर्माना लगा दिया गया है। अगर इन बैंकों में आपका भी बैंक अकाउंट है तो आप पर क्या असर पड़ सकता है उसके बारे में हम आपको इस वीडियो में बताएंगे और साथ ही साथ वह पांच बैंकों के नाम भी बताएंगे जिन पर RBI द्वारा भारी जुर्माना लगाया गया है। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हम छोटा सा निवेदन करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं और आपको तमाम जानकारी देते हैं। देखिए, RBI की तरफ से हाल ही में पांच बड़े बैंकों पर भारी जुर्माना लगा दिया गया है, जिसके अंतर्गत इसका असर जो है दोस्तों बैंक अकाउंट धारकों पर क्या पड़ने वाला है उसके बारे में बताएंगे। अगर आपका भी इन बैंकों में से किसी में भी अगर एक बैंक में भी खाता है तो आप हमारे साथ बन रहेगा, वीडियो को देखते रहेगा। हालांकि RBI द्वारा जितने भी बैंक चलाए गए हैं उन सभी में नियम निर्धारित किए गए हैं, तो बने रहेगा आप हमारे साथ, वीडियो को देखते रहेगा। तो दोस्तों आपको बता दें कि RBI द्वारा हर बैंक में, चाहे वह कोई सा भी बैंक हो, उसमें नियम बनाए गए हैं, चाहे वह पंजाब नेशनल बैंक हो, भारतीय स्टेट बैंक हो, एचडीएफसी बैंक हो या अदरवाइज कोई भी बैंक है, हर बैंक में नियम बनाए हुए हैं। अगर कोई भी नियमों का पालन नहीं करता है, नियमों का उल्लंघन करता है तो RBI की तरफ से उन पर कार्रवाई की जाती है दोस्तों, जुर्माना लगाया जाता है और कुछ बैंक बंद भी कर दिए जाते हैं जो कि ऑलरेडी पहले से ही बंद कर दिए गए हैं। दोस्तों उसमें व्यक्तियों के पैसे भी फंस चुके हैं। अगर दोस्तों आप मान लीजिए कि अगर आपका अमाउंट किसी बैंक में दस लाख रुपए है तो उसमें दोस्तों RBI द्वारा नियम बनाए गए थे कि किसी भी व्यक्ति का पैसा हुए पाँच लाख रुपए तक का अपना पैसा निकाल सकते हैं, जो अभी हाल ही में दोस्तों बैंक बंद हुए हैं। लेकिन पांच और बैंकों पर RBI की तरफ से भारी जुर्माना लगा दिया है। अब वह कौन-कौन से बैंक है उसके बारे में चलिए जान लेते हैं। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो कृपया वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए, Bhartiy reserve bank ने नियम उल्लंघन को लेकर पांच सहकारी बैंकों पर जुर्माना लगाया है। ये सहकारी बैंक है Indapur urban cooperative bank limited, Jan Kalyan Sahakari bank limited, the Patan urban cooperative bank limited, Pune merchants cooperative bank limited और दोस्तों Pune Nagar Nigam servants cooperative bank urban bank limited.
अब दोस्तों इन बैंकों पर भारी जुर्माना लगाया गया है। आपको बता दें कि जो जुर्माना Bhartiy reserve बैंक द्वारा लगाया गया है इन पांच बैंकों पर, इसकी भरपाई केवल बैंक ही करेंगे। जी हाँ, अगर आपका इन बैंकों में किसी भी बैंक में अगर अकाउंट है तो आप पर कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, आपको कोई भी नुकसान नहीं होगा, क्योंकि इन नियमों का उल्लंघन बैंक ने किया है। दोस्तों ध्यान रहे, अगर नियमों का उल्लंघन खाताधारक करते हैं तो फिर जुर्माना खाताधारकों को भी देना पड़ सकता है। लेकिन अभी हाल ही में जो गलती हुई है वह बैंकों द्वारा हुई है, तो दोस्तों यह बैंकों द्वारा ही भरपाई की जाएगी, इसमें खाताधारकों पर कोई भी असर नहीं पड़ेगा। दोस्तों इन बैंकों पर पाँच लाख रुपए का जुर्माना सरकार की तरफ से लगाया गया है, इनके RBI की तरफ से पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। I hope आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। तो ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, जैसा वीडियो को शेयर करेगा। चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को भी आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।